दोस्तों 20 लाख के नीचे इंडिया में लॉन्च होने वाली टॉप 14 गाड़ियों के बारे में हम बात कर रहे थे। तो आधी गाड़ियां तो हमने फर्स्ट पार्ट में कवर कर ली थी। अगर आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा, सीधा आप सेकंड पार्ट पे आ गए तो कोई बात नहीं, इसको पूरा देख लेना और इसके बाद उस वीडियो को देख सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए सीधा गाड़ियों को ही कवर कर लेते हैं फटाफट। इंट्रोडक्शन वगैरह तो हमारा फर्स्ट पार्ट में हो गया था। नेक्स्ट गाड़ी है XUV 300, इसका फेस लिफ्ट आएगा अगले साल। तो ये भी एक सब फोर मीटर एसयूवी है जिसका फ्रंट और बैक डिजाइन चेंज हो सकता है इसके फेसलिफ्ट में जो 2024 में आएगा, और कैबिन का डिजाइन भी चेंज होने वाला है, एडास जैसे फीचर ऐड हो जाएंगे। लॉन्च की बात करें तो मार्च 2024 में लॉन्च हो सकती है ऐसा बताया जा रहा है, और प्राइस इसकी 9 लाख से स्टार्ट हो सकती है एक शोरूम। नेक्स्ट गाड़ी है भाई इन्हीं की फैमिली से XUV 400, इसका फेसलिफ्ट भी अगले साल यानी 2024 में आएगा। अगर ये 2024 में वीडियो देख रहे हो तो इसी साल आएगा। तो इसमें भी जो एक्सटीरियर इंटीरियर में चेंजेस होने वाले हैं वो सेम XUV 300 जैसे चेंजेस हमें देखने को मिलेंगे, लेकिन जो मेन चेंजेस होंगे वो इसके पावर ट्रेन में होंगे। और ऐसी भी न्यूज निकल कर आ रही है कि महिंद्रा इसके रेंज को बढ़ाएगा बिना बैटरी साइज को बढ़ाए। अगर ऐसा हुआ तो ये तो बहुत अच्छी बात है। लॉन्च प्राइस की बात करें तो लॉन्च इसका 2024 के सेकेंड हाफ में बताया जा रहा है और प्राइस इसकी 16 लाख से स्टार्ट हो सकती है। नेक्स्ट गाड़ी है भाई किया की सोनेट, इसका भी फेसलिफ्ट अगले साल 2024 में लॉन्च होगा। इस गाड़ी के एक्सटीरियर में चेंजेस होने वाले, एडास फीचर ऐड होने वाला है और इंजन और ट्रांसमिशन भी कुछ चेंजेस किए जाएंगे। और इस गाड़ी का लॉन्च जाने वाला 2024 बताया जा रहा है। प्राइस इसकी 8 लाख से स्टार्ट हो सकती है। नेक्स्ट गाड़ी भाई स्कोडा की कुशाक, जो 2021 में लॉन्च हुई थी, लेकिन स्कोडा ने टाइम बाय टाइम इसमें अपग्रेड किए थे। अब 2024 में इसका फेसलिफ्ट आएगा और भी बहुत सारी चीजें चेंज होने वाली, जैसे कि एडास 1.5 लीटर का टीएसआई पेट्रोल इंजन होने वाला है। लेकिन एक चीज इसकी हमें नहीं पता, वो ये है कि भाई इसका लॉन्च कब होगा और प्राइस क्या होने वाली है। इसके बाद अगली गाड़ी है फोक्सवैगन की टाइगुन। 3 साल से फोक्सवैगन ने इस गाड़ी को अपग्रेड नहीं किया, लेकिन अब कंपटीशन को देखते हुए भाई इसके फेसलिफ्ट को मार्केट में उतारना पड़ेगा। तो इस गाड़ी में हमें ज्यादा फीचर्स देखने को मिलेंगे, एडास में फीचर ऐड होने वाले और एक्सटीरियर को भी थोड़ा अपग्रेड किया जाएगा। साथ में 1 लीटर का और 1.5 लीटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन भी होने वाला है। लेकिन सैडली कुशाक की तरह इसकी भी लॉन्च डेट और प्राइस हमें नहीं पता। नेक्स्ट गाड़ी है भाई रेनॉल्ट की न्यू डस्टर। ये डस्टर का थर्ड जनरेशन होने वाला है जो कि 2024 में लॉन्च होगा। और इस गाड़ी के ऊपर हमने डिटेल में बात की थी अपने एक वीडियो में जो कि चैनल पे पड़ी है। आप ज्यादा जानना चाहते हो इस गाड़ी के बारे में तो वो वीडियो देख सकते हो। लेकिन उसमें हमने ये भी बताया था कि ये गाड़ी 2024 में यूरोपियन कंट्री में आएगी, ना कि इंडिया में। इंडिया में आएगी 2025 में। लेकिन आगे जाकर अगर कंपनी का मन बदलता है तो हो सकता है भाई ये 2024 में इंडिया में आ जाए। गाड़ी तो भाई बहुत अच्छी लग रही है पुराने जनरेशन से अगर हम कंपेयर करें, फर्स्ट जनरेशन से ही कंपेयर करना पड़ेगा क्योंकि सेकंड जनरेशन तो हमारे आया नहीं, तो उसके मुकाबले तो बहुत बहुत बढ़िया है। और इसकी जो एक्सपेक्टेड प्राइस बताई जा रही है वो 10 लाख एक शोरूम हो सकती है। इसके बाद लास्ट गाड़ी है भाई निसान की मैग्नाइट, इसका भी फेसलिफ्ट 2024 में आएगा। लॉन्च डेट के बारे में पता नहीं है क्या चेंजेस होने वाले, उतना कुछ रिवील नहीं हुआ, लेकिन इसकी प्राइस एक शोरूम पॉइंट फाइव लाख हो सकती है, ऐसा बताया जा रहा है। बाकी आप कमेंट में बताओ, अगर आपने दोनों भी पार्ट देखे तो इनमें से कौन सी गाड़ी के लिए आप ज्यादा एक्साइटेड हो। मुझे लगता है मेजोरिटी लोग फाइव डोर थार बोलेंगे, क्योंकि मैं भी पर्सनली उस गाड़ी के लिए बहुत ज्यादा एक्साइटेड हूँ। हाँ, खरीद नहीं सकते वो अलग बात है। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वाले वीडियो में।